Where you I will be my
Shark Tank India season दो ने 10 मार्च 2023 को अपना अंतिम एपिसोड प्रसारित किया। यह शो बहुत लोकप्रिय reality TV show Shark Tank season एक की अगली कड़ी है, जिसमें नमिता थापर, अमन गुप्ता, पीयूष बंसल, अनुपम मित्तल, विनीता सिंह और Amit Jain ने कुल इक्यासी दशमलव एक छह करोड़ का निवेश किया है। सुपर लोकप्रिय shark पूर्व भारत पे अश्नीर ग्रोवर और मामाअर्थ के सहसंस्थापक गजल अलग की कमी खली। Shark Tank India का दूसरा सीजन 2 जनवरी 2023 को प्रीमियर हुआ और 10 मार्च को समाप्त हुआ। इस सीजन में casual sneakers brand Flathead, vegan hair colour brand Paradise, Kashmir fast beetle और रिकॉर्ड से लॉजिस्टिक स्टार्टअप जैसी प्रभावशाली पिचें देखी गई। इस सीजन में सबसे ज्यादा से लेकर सबसे कम इन्वेस्टर की सूची यहाँ दी गई है। नंबर एक, नमिता थापर। एमक्योर फार्मास्यूटिकल्स के प्रमुख और कार्यकारी निदेशक Shark Tank India season दो में दसवें सप्ताह तक सबसे बड़े निवेशक के रूप में उभरे। उन्होंने इस सीजन में कुल उन्नीस दशमलव शून्य चार करोड़ रुपए का निवेश किया। नंबर दो, अमन गुप्ता। बोट के संस्थापक अमन गुप्ता सूची में दूसरे स्थान पर रहे। क्रूर ईमानदार और मजाकिया जज ने Shark Tank India season दो में कुल सत्रह दशमलव आठ चार करोड़ का निवेश किया। संख्या तीन, पीयूष बंसल। आईवियर के लिए ई कॉमर्स पोर्टल के संस्थापक लेंसकार्ट ने इस सीजन में तीसरा सबसे बड़ा निवेश किया है। पीयूष बंसल ने शो के 10 हफ्तों में कुल सोलह दशमलव एक छह करोड़ रुपए का निवेश किया। नंबर चार, अनुपम मित्तल। भारतीय ऑनलाइन विवाह सेवा के संस्थापक अनुपम मित्तल, जो अपने समझदार रवैये और शांत व्यक्तित्व के लिए जाने जाते हैं, इस shark ने इस सीजन में कुल नौ दशमलव सात सात करोड़ का निवेश किया, जो सूची में चौथे स्थान पर है। नंबर पाँच, विनीता सिंह। शुगर कॉस्मेटिक्स की कोफाउंडर विनीता सिंह लिस्ट में पांचवें स्थान पर है। उन्होंने इस सीजन में कुल नौ दशमलव छह नौ करोड़ रुपए का निवेश किया। संख्या छह, Amit Jain. कारदेखो के संस्थापक Amit Jain Shark Tank India season दो में अब तक के सबसे कम निवेशक हैं, जिन्होंने कुल आठ दशमलव छह छह करोड़ रुपए का निवेश किया है। ऐसे और वीडियो के लिए प्लीज चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें।